Hello and welcome back to our channel Courseology Hub. मैं आपका मेंटर सिंधु झा। तो आज मेरा वीडियो बनाने का जो ऑब्जेक्टिव है वो ये है कि आज हम चर्चा करेंगे कि ICIDH जो कि WHO के द्वारा बनाया गया था और ICF, इन दोनों के बीच में मेजर डिफरेंसेस क्या हैं। दोस्तों तो चलिए ज़्यादा देर ना करते हुए अपने इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं और समझते हैं कि ICIDH और ICF के बीच में मेजर डिफरेंस क्या है। ICIDH और ICF के बीच में मेजर डिफरेंस क्या है, इसको समझने से पहले हमको थोड़ा सा इसके बारे में बात कर लेनी चाहिए और समझना चाहिए कि इसको बनाने के पीछे ऑब्जेक्टिव क्या था। तो सबसे पहली बात कि इसको बनाया गया है, और हाँ, एक कुछ साथी हमारे ये भी कहते हैं कि आप जब भी कोई वीडियो बनाएं या कोई भी कंटेंट लेके आएँ या कोई भी बात हमको बताएं, क्योंकि होता क्या है कि आज डिजिटल मीडिया का ज़माना है, डिजिटल मीडिया पे आकर के कोई भी कुछ भी बोल के चला जाता है और लोग उसको विश्वास करें ना करें, क्रॉस चेक करें, क्या करें। तो मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि ये जो जानकारी मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूँ ये मैंने खुद WHO की वेबसाइट के ऊपर से लिया है, ठीक है। उसके ओवरव्यू का जो सेक्शन है उसके अंदर ICIDH और ICF के बीच में क्या-क्या डिफरेंसेस हैं, क्यों बना, क्या बना, कैसे बना, सारी बातें वहाँ से मैंने पहले स्टडी करी हैं, फिर मैं आपके पास ये वीडियो लेकर के आया हूँ। तो चलिए ज़्यादा देर ना करते हुए समझते हैं कि ICIDH और ICF के बीच में क्या डिफरेंसेस हैं। तो इसका कारण क्या था? कारण ये था कि प्राचीन समय से ही हमारी विकलांगता के क्षेत्र में बहुत सारे आधार बनाए जा रहे थे, निर्माण बनाए जा रहे थे, उसके वर्गीकरण की बात की जा रही थी कि किस तरीके से विकलांगता को वर्गीकृत किया जाए। तो उसी क्रम में वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन, जी हाँ, विश्व स्वास्थ्य संगठन ने साल 1980 के अंदर एक मॉडल बनाया जिसको नाम दिया गया ICIDH, ठीक है। तो क्या था ये मॉडल, कैसे काम हुआ इस मॉडल का, इसके बनाने के पीछे आवश्यकता क्या थी, तो चलिए इसको समझते हैं। तो ICIDH की बात करने से पहले हम ICIDH का फुल फॉर्म को समझ लेते हैं। ICIDH का फुल फॉर्म होता है इंटरनेशनल क्लासिफिकेशन इम्पेयरमेंट, ठीक है, डी फॉर डिसेबिलिटी और एच फॉर हैंडीकैप, ठीक है, international classification disability of impairment handicap. तो इसको बनाने के पीछे क्या ऑब्जेक्टिव था, ये साल 1980 में, ठीक है, WHO के द्वारा बनाया गया, जिसका मुख्यालय स्विट्जरलैंड के जिनेवा में है। इसको बनाने के पीछे था, ये लाइनर मॉडल पर आधारित है। किस मॉडल पर आधारित है? लाइनर मॉडल पर। उन्होंने कहा लाइनर मॉडल का मतलब होता है कि ये एक क्रमानुसार चलेगा, ठीक है। क्रमानुसार का अर्थ है कि पहले एक व्यवस्था बनेगी, फिर दूसरी, फिर तीसरी, उसके बाद वो, जैसे कि मान लीजिए कि पहले किसी भी व्यक्ति को क्षति होगी, क्षति होने के बाद में उस व्यक्ति के अंदर उस क्षति के कारण जो है वो अक्षमता उत्पन्न होगी, और अगर वो अक्षमता ज़्यादा ग्रसित रहा तो वो फिर विकलांगता के रूप में पूर्ण रूप से विद्यमान हो जाएगी। तो ये तो बात रहा कि ICIDH का फुल फॉर्म क्या था, ये किसके द्वारा बनाया गया, ठीक है, इसका मुख्यालय कहाँ पर है और ये किस मॉडल पर आधारित है। और जब WHO के द्वारा इस मॉडल को बनाया गया और ये पूरे विश्व में लाइनर मॉडल पर आधारित होकर के फैला और दुनिया के सभी देशों ने इसको स्वीकार किया, WHO के द्वारा बनाया गया था, उसी के अगले साल यानी कि 1981 में विश्व विकलांग दिवस भी मनाया गया। जी हाँ, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और बहुत ही इंपॉर्टेंट जीके है डिसेबिलिटी के क्षेत्र में काम करने वालों के लिए कि विश्व विकलांग दिवस कब मनाया गया था। तो विश्व विकलांग दिवस मनाया गया था 1981 में। और अगर दूसरी तरफ इसी परिप्रेक्ष्य में इंडिया की बात की जाए तो साल 1977 यानी कि 1977 के अंदर हमारी सरकार ने भी विकलांगों के लिए रिजर्वेशन की व्यवस्था करी। उस समय में मोरारजी देसाई की सरकार थी भारत के अंदर में, और उन्होंने भी कहा कि विकलांगों को भी बढ़ चढ़ करके भाग लेना चाहिए। और 1976 की बात करें तो हमारे भारत में भी समावेशी शिक्षा का आधार रखा जाने लगा था। तो यानी कि हम मान सकते हैं कि जो 1980 का दशक था वो विकलांगों के क्षेत्र में क्रांतिकारी परिवर्तन को लेकर के आ रहा था। तो हम समझ पाए इस मॉडल में कि ICIDH क्या है, किसके द्वारा बनाया गया, किस प्रकार से बना। तो अब हम जानते हैं ICF के बारे में। ICF की बात करने से पहले हम देखते हैं कि ICF का फुल फॉर्म क्या होता है। तो ICF का फुल फॉर्म होता है international, international classification of functioning disability and health. तो ये बनाया गया था WHO के द्वारा साल 2000 में। वो कब बनाया गया था? साल 1980 में। ये बनाया गया साल 2000 में। तो अब हमारे सामने प्रश्न ये आता है कि अगर WHO ने साल 1980 में ही वो बना लिया था तो उसको साल 2000 में इसको बनाने की क्या आवश्यकता थी? तो साल 2000 में बनाने की इसकी यह आवश्यकता थी कि जो WHO ने 1980 में जो बनाया था वो उसका जो आधार था वो था मेडिकल आधार, यानी कि कोई भी व्यक्ति अगर विकलांग है तो उसका आधार उसका मेडिकल ग्राउंड होगा, ठीक है। और उसके बाद में जो ICF जो बनाया गया साल 2000 में, रिवाइज जो बनाया गया WHO के द्वारा ही, दोनों मॉडल WHO के द्वारा ही बनाए गए हैं, तो वो बनाया गया सामाजिक आधार पर, यानी कि जो international classification functioning of health है वो ये कहता है कि अगर कोई व्यक्ति खाली मेडिकल आधार नहीं, अगर वो सामाजिक आधार पर भी पूर्ण रूप से बहिष्कृत है तो उसको भी विशेष आवश्यकता की ज़रूरत होगी, ठीक है। ये ज़रूरी नहीं है कि कोई मेडिकल आधार पर यानी कि कोई स्वास्थ्य के आधार पर ही विकलांगता की श्रेणी में शामिल हो सकता है, उसके खिलाफ अगर सामाजिक रूप से भी वो दुराग्रह का शिकार हुआ है तो वो भी इस श्रेणी के अंदर सम्मिलित होगा। तो I hope कि आपको क्लियर हुआ होगा कि ICIDH और ICF के बीच में क्या मेजर डिफरेंसेस हैं।
तो अब हमारे सामने प्रश्न खड़ा है कि 1980 से लेकर के 2000 के बीच में, यानी कि 20 साल के दौर के अंदर एक चेंजेस आया, तो यानी कि 2000 से लेकर के क्या 2020 के अंदर में कोई चेंजेस नहीं आया? क्या अभी भी हम आईसीआई ICF के ही मॉडल के अनुसार काम कर रहे हैं? क्योंकि जब 20 साल के दौर में एक चेंज आया तो जाहिर सी बात है कि 20 साल के दौर में दूसरा चेंज भी आ सकता है। तो जी हाँ, अब दोनों मॉडल को मिला करके बाईसाइकिल, ठीक है, बायोसाइकिल मॉडल को बनाया गया है। कौन से मॉडल को? बायोसाइकिल मॉडल, यानी कि इसके अंदर मेडिकल ग्राउंड को भी सम्मिलित किया गया है और सामाजिक आधार को भी सम्मिलित किया गया है, और दोनों को मिला करके बायोसाइकिल मॉडल को आधार बना करके आज हम विकलांगता, अक्षमता के सारे परिभाषाओं को, सारी कंडीशन को और सभी चीज़ों की जांच करते हैं। I hope कि आपको हमारे द्वारा बनाया गया ये वीडियो बहुत ही अच्छा लगा होगा। अगर इससे संबंधित आपके किसी भी प्रकार के प्रश्न हैं तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बता सकते हैं, और आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में ये भी बता सकते हैं कि आपको कौन से ऐसे नए टॉपिक हैं जिसके ऊपर आपको डिसेबिलिटी के रिलेटेड, ठीक है, या फिर जो हमारा जो special education का सेगमेंट है उससे रिलेटेड आपको नए नए टॉपिक पे वीडियो चाहिए। मैं कोशिश करूंगा कि इस टॉपिक के साथ साथ और भी जो नए टॉपिक हैं उसका भी मैं पीपीटी बना करके और आपको फुल फ्लैश नोट्स आपको प्रोवाइड किए जाएं हमारे चैनल के ऊपर। अगर आपको हमारा काम बहुत अच्छा लगता है और आपको लगता है कि इस तरह के लेटेस्ट वीडियो और इस तरह के special education के कंटेंट के ऊपर अच्छी अच्छी जानकारियाँ लेकर के मैं आपके पास आता रहूँ, तो आपको सिर्फ एक काम करना है, आपको हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना है और हमारी वीडियो अगर आपको अच्छी लगती है तो आपको उसको लाइक करना है, और जितनी भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर आप जुड़े हुए हैं और आपको लगता है कि इस चैनल के ऊपर मेहनत होती है, इस चैनल के ऊपर आपको सही जानकारी दी जाती है, तो बस मेरी आपसे इतनी दरखास्त है कि आप हमारे चैनल के लिंक को जहां तक पॉसिबल हो सके वहां तक शेयर ज़रूर करें, क्योंकि कोई भी आदमी अगर सही काम करने जाता है, एक कहावत है कि मुफ्त की चीज़ की कोई कीमत नहीं होती है। अगर यही चीज़ मैं बना करके और एक वीडियो रिकॉर्डिंग में आपको पाँच पाँच सौ रुपये में या हज़ार हज़ार रुपये में कहीं बेचूं और बोलूं कि बहुत धमाकेदार नोट्स है, पास हो जाओगे, ये हो जाएगा, वो हो जाएगा, तो लोग खरीद लेते हैं, लेकिन मुफ्त की चीज़ की कीमत नहीं होती। लेकिन मैं जानता हूं कि जो समझदार और ज्ञानी और विद्वान लोग हैं उनको पता है कि हर चीज़ की कीमत होती है, कि प्रकृति हमें जल, हवा और मिट्टी मुफ्त में ही देती है, लेकिन हम उसकी कीमत को बहुत बखूबी समझते हैं। तो अगर आपको हमारा काम अच्छा लगता है तो आप इसको अलग-अलग सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर ज़रूर शेयर करेंगे और हमें ऐसे ही उत्साह हमारा बनाए रखेंगे ताकि हम आपके लिए नए-नए लेटेस्ट वीडियो लेकर के आते रहें। तो जी हाँ, आपको इससे संबंधित कोई भी प्रश्न हो आप नीचे कमेंट बॉक्स में लिखें, और किस नए टॉपिक पे आपको वीडियो चाहिए वो भी नीचे कमेंट बॉक्स में लिखें, और जो हमने 21 डिसेबिलिटी की जो सीरीज चला रखी है उसकी वीडियो तो आपको टाइम टू टाइम मिलती ही रहती है और वो वीडियो आपको लगातार मिलती रहेगी। तो बहुत अच्छा लगा मुझे आपके साथ ये जानकारी को साझा करके, तो थैंक यू सो मच हमारे साथ जुड़ने के लिए। जय हिंद, जय भारत।